Okay, so welcome to the channel of depth of biology. आज हम स्टार्ट करने वाले हैं biological classification की NCR, ठीक है। तो NCR का मतलब जिसे पता नहीं वो सुन लो, ncert complete revision। और रिवीजन तभी होगा जब हमें पूरा biological classification जो है क्लियर होगा। तो जिसको क्लियर नहीं है या जिसको प्रॉब्लम है एनसीईआरटी से रिलेटेड, तो मैंने लिंक दे रखी है उस चैप्टर की डिस्क्रिप्शन में biological classification की, जाके पहले उसे देख लो, क्योंकि जो NCR होगी ना वो पूरी बेस्ड होगी मेरे लेक्चर पे और एक एक क्वेश्चन आपको आसानी से हो जाएगा, ठीक है। मेरे से आगे आप क्वेश्चन कर लोगे अगर आपने मेरा लेक्चर देख लिया तो। जाके पहले लेक्चर देख लो, और जिसने लेक्चर देखा हुआ है चलो भाइयों क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, सारे क्वेश्चन आपके हैं, ठीक है, एनसीईआरटी के। तो चलो आ जाओ मेरी फोन की स्क्रीन पे, NCR स्टार्ट करते हैं।
ओके, तो आप आ गए हो मेरी फ़ोन की स्क्रीन पे। अपन चल रहे हैं ड्राइव में, और ड्राइव में आज सॉल्व करेंगे biological classification की NCR, ठीक है। तो जिसने लेक्चर नहीं देखा सबसे पहले वो जाके लेक्चर देख लो, फिर आपको ये NCR बहुत ईजी हो जाने वाली है। लेक्चर की लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, ठीक है। और जिसने लेक्चर देख लिया है चलो स्टार्ट करते हैं। तो देखो सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ है Aristotle use simple morphological character to classify plant into tree, shrub, herb, ठीक है। नॉर्मल सा क्वेश्चन है, नॉर्मल सी लाइन है एनसीईआरटी की, ठीक है, तो आपको याद रख के जानी है। अब देखो मेनली क्वेश्चन कहाँ से पुटअप होता है, मेनली क्वेश्चन पुटअप होता है इस टेबल से, ठीक है। ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन की, जो कि आर एच विटेकर ने दिया था, जैसा कि मैंने आपको लेक्चर में भी बताया था, ठीक है। किस बेसिस पे क्लासीफाई कर रहे हो, cell type, cell wall, nuclear membrane, body organisation और मोड ऑफ न्यूट्रिशन की बेस पे आप क्लासीफाई कर रहे हो Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia को, ठीक है। कि ये प्रोकैरियोट है, यूकैरियोट है, यूनिसेलुलर है, मल्टीसेलुलर है, फोटोट्रॉपिक है, ऑटोट्रॉपिक है, हेटेरोट्रॉप तो नहीं है, किसमें सेल वॉल प्रेजेंट है, किसमें सेल मेम्ब्रेन प्रेजेंट है। तो इस टेबल से आपको सारे क्वेश्चन बन जाएंगे, कौन यूनिसेलुलर है, कौन मल्टीसेलुलर है, कौन प्रोकैरियोट है, कौन यूकैरियोट है, ठीक है। तो हम नीचे जितने भी क्वेश्चन दिखेंगे आपको कि ए बी सी डी क्या है, तो भैया ये बी क्या है, सी क्या है, ए क्या है, ये आपको टेबल से याद हो जाएगा। तो आपको टेबल देख के जानी है जो कि एनसीईआरटी में दे रखी है। अब देखो अगला क्वेश्चन देखो यहाँ पे लिखा हुआ है how many kingdom are belonging to producer, name this kingdom. अब देखो यहाँ पे प्रोड्यूसर कौन कौन है, सब प्रोड्यूसर तो वही जो खुद का खाना खुद बना ले, तो मतलब ऑटोट्रॉफ, तो ऑटोट्रॉफ एक तो ये है, एक ये है, एक ये है, ठीक है। कौन कौन है ये, एक तो मोनेरा है, एक प्रोटिस्टा और एक प्लांटी है। एनिमिलिया, हम क्या खुद का खाना खुद बनाते हैं? अब ये मत बोलना सर किचन में कौन बनाता है, आप भाई फोटोसिंथेसिस की बात कर रहा हूँ मैं, फोटोसिंथेसिस की, ठीक है। तो ये हो गया आंसर मोनेरा, प्रोटिस्टा और प्लांटी। अब देखो यहाँ पे पूछा है कि यूनिसेलुलर यूकैरियोट, ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, नीट में आ चुकी है। यूनिसेलुलर यूकैरियोट आंसर जाएगा प्रोटिस्टा, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। और अगर यहाँ प्रोकैरियोट पूछा होता तो मोनेरा जाता, ठीक है। तो मोनेरा से प्रोकैरियोट याद रखो और प्रोटिस्टा से यूकैरियोट याद रखो, ठीक है।
In how many kingdom cellulosic cell wall organised. अब देखो सेलुलोजिक सेल वॉल, तो देखो एक तो ये रहा सेलुलोज और ये यहाँ पे लिखा है प्रेजेंट इन सम, ठीक है। तो सेलुलोज यहाँ पर है, यहाँ पर प्रेजेंट इन सम है और यहाँ पे लिखा है विदाउट सेलुलोज, कंफ्यूज मत होना, विदाउट सेलुलोज है, ठीक है। तो कौन कौन सा जाएगा, प्रोटिस्टा और प्लांटी। तो जाके आंसर देख लो, प्रोटिस्टा और प्लांटी आंसर जा रहा है, ठीक है। तो अगर आपको ये टेबल याद है ना तो आपको 10 से 15 तरह के क्वेश्चन आराम से हो जाएंगे, ठीक है। सिर्फ मोड ऑफ न्यूट्रिशन ही तो याद रखना, उनका cell type, cell wall, Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia का, ठीक है। और ये टेबल दी किसने थी, ये फाइव किंगडम सिस्टम दिया किसने था, ये दिया था आर एच विटेकर ने, ठीक है। अब चलो आगे चलते हैं। ये क्वेश्चन आप देख लेना, जिसको स्लाइड की नीड हो, जिसको पीडीएफ की नीड हो, वो मेरे को डायरेक्ट मैसेज कर दें। Instagram की लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। चलो आगे देखते हैं। आगे देखो ये types of bacteria, different type of bacteria, ठीक है। यह है कोकाई, ये है बेसिलाई, इन सबको हाय हेलो करो। ये क्या है, कोकाई, ये क्या है, बेसिलाई, ठीक है। अरे सर इसमें तो स्पाइरल निकल रहे हैं, हाँ चल स्पाइरल निकल रहे तो, तो इसको नाम दे दे स्पाइरिला, ठीक है। और ये होता है वाइब्रियो, सबसे दोस्ती हो गई तेरी, कोकाई, बेसिलाई, स्पाइरिला और वाइब्रियो, ठीक है। इन सबको याद रखना है, ये डायग्राम से भी नाम पूछे जा सकते हैं, ठीक। अब ये देख, ये बड़ा जिद्दी आदमी है बेटा, इसका नाम है स्पाइरोगायरा, ठीक है। बड़ा चिपचिपा आदमी है, ठीक है। हेट्रोसिस्ट है मतलब नाइट्रोजन फिक्सेशन करता है, ठीक है। म्यूसिलेजनस शीथ है, ये जो बी जो है ना इसके चारों तरफ क्या है, म्यूसिलेजनस शीथ, मतलब चिपचिपा टाइप, ठीक है। फंक्शन क्या है इसका, protection from water. Mucilaginous sheath क्या करती है, प्रोटेक्शन करती है वाटर से, ठीक है। और ए क्या है, ये हेट्रोसिस्ट है। और ये डायग्राम किसका है, ये डायग्राम है स्पाइरोगायरा का, ठीक है। तो ये बात तेरे को याद रखनी है। अब देख ये लाइन NCERT की है, the bacteria structure is very simple, दिखने में सीधे साधे पर अंदर से कॉम्प्लेक्स है बेटा। बिहेवियर कैसा उनका, कॉम्प्लेक्स, ठीक है। बैक्टीरिया तो दिखेंगे भी नहीं, माइक्रोस्कोप से देखना पड़ेगा तब जाके तो दिखते हैं, पर उनका बिहेवियर, उनकी स्ट्रक्चर पढ़ने लग जाओ ना तो दो दिन निकल जाते हैं, इतना खतरनाक कॉम्प्लेक्स होता है उनका बिहेवियर, ठीक है। अब देख तेरे को आर्की बैक्टीरिया याद है? हाँ सर, आपने लेक्चर में बोला था आर्की बैक्टीरिया ऐसे बैक्टीरिया होते हैं जिसमें पेप्टाइडोग्लाइकेन एब्सेंट होता है और जो कि एक्सट्रीम टेम्परेचर पे सर्वाइव कर जाते हैं, ठीक है। उसमें भी मैंने तेरे को तीन तरह के बताए थे। अब देख यहाँ पे पूछा गया है found in gut of ruminant, complex cell wall structure, survive in harsh habitat. Harsh बोले तो साल्टी एरिया में भी सर्वाइव कर जाते हैं, तो उनका आंसर जाएगा मेथेनोजन। देख आंसर क्या जाएगा, आर्की बैक्टीरिया, पर आर्की बैक्टीरिया में भी कौन सा, मैथेनोजन, ठीक है। तो ये मैथेनोजन तेरे को कैसे क्लिक करना है, अगर कहीं दिख जाए तेरे को गट ऑफ रूमिनेंट्स, ठीक है, तो आंसर जाना चाहिए तेरा मैथेनोजन, ठीक। अब देख ये भी मैंने तेरे को बताया था, compare to many other organism which group show the most extensive metabolic diversity. एक बात बताओ, बैक्टीरिया कहाँ नहीं है, हर जगह बैक्टीरिया है, ठीक है। तो एक्सटेंसिव मेटाबॉलिक डाइवर्सिटी तो शो करेंगे ही सही ना, ठीक। फिर मैंने तेरे को बताया था माइकोप्लाज्मा स्मॉलेस्ट होते हैं, कैसे होते हैं, smallest and can survive without oxygen. Answer जाएगा माइकोप्लाज्मा, जिसको हमने बोला था जोकर ऑफ माइक्रोबियल वर्ल्ड, ठीक है। प्लूरो निमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म। अब ज़्यादा डिटेल में नहीं जाता हूँ, मैंने लेक्चर में सब बता रखा है, ठीक। अब मैंने बोला था बैक्टीरियल कौन कौन सी डिजीज होती है, तो देख भाई citrus canker, tetanus, typhoid, cholera, ठीक है। तो ऑप्शन में आता है कौन सी बैक्टीरियल है कौन सी वायरल है, तो ये ध्यान रखना आपको बैक्टीरियल कौन कौन सी है, cholera, typhoid, tetanus, citrus canker, ठीक।
चल आगे चलते हैं, और क्या क्या बता सकता हूँ मैं। मैंने ये भी बताया था ये डिवाइडिंग बैक्टीरियम का स्ट्रक्चर है, ठीक है, बाइनरी फिशन इसमें हो रहा है, ठीक, तो ये भी तेरे को याद रखना है। अब ये देखिए डायग्राम भी मैंने तेरे को बताया था यूग्लिना का है, ठीक है। तो ये सारे एनसीईआरटी के हैं और एनसीईआरटी मैंने पूरा लेक्चर में कवर करी है, एक एक पॉइंट कवर करा है, जाके जरूर देखना उसको, ठीक है। अब देख क्वेश्चन इस तरीके से भी आता है कि ऐसा कौन सा प्रोटिस्ट है जिसमें दो फ्लैजिला होते हैं, एक लॉन्गिट्यूडनल होता है, एक ट्रांसवर्स होता है। तो आंसर जाएगा डाइनोफ्लैजिलेट। देख नाम से पता लग रहा है डाई, डाई मतलब दो, ठीक है, तो दो फ्लैजिला मतलब डाइनोफ्लैजिलेट, ठीक। फिर मैंने लेक्चर में स्लाइम मोल्ड की तारीफ बताई थी कि स्लाइम मोल्ड जो होते हैं सेप्रोफिटिक नेचर के होते हैं, फ्रूटिंग बॉडी फॉर्मेशन होती है, ठीक है, तो ये भी मैंने देखो लेक्चर में बताया था। चल आगे चलते हैं। फिर मैंने बताया था कि यूग्लिनोइड्स के पास क्या होती है, एक प्रोटीन रिच लेयर होती है जिसको हम बोलते हैं पेलिकल। क्या बोलते हैं? पेलिकल, ठीक। फिर मैंने बताया था कि फंजाई और एल्गी का एसोसिएशन हम बोलते हैं लाइकेन, और लाइकेन जो होता है पोल्यूशन इंडिकेटर भी होता है, हमने क्लास ट्वेल्थ इवोल्यूशन में देखा था ये बात, ठीक है। फिर देखो ये जो फंजाई होती है ये हायर रूट से भी एसोसिएशन रखती है, जिसका एग्जाम्पल है बेस्ट माइकोराइजा। ये भी याद रखना तुम कि फंजाई जो है हायर रूट से भी एसोसिएशन रखती है, जिसका बेस्ट एग्जाम्पल है माइकोराइजा, ठीक। What are use to make bread and beer, तो वो तो होती है ईस्ट, ठीक है। अपन ने देखा था सैक्रोमाइसिस सर्विसेस बेकर्स ईस्ट, ठीक है, तो वो ईस्ट, ठीक है। अब cell wall of fungi chitin की बनी होती है, पॉलीसेकेराइड की बनी होती है, कोई बड़ी बात नहीं है बताना, ठीक है। फंजाई प्रीफर टू ग्रो वहाँ पर जहाँ पर ह्यूमिडिटी हो, जहाँ पर वार्म एरिया हो, ठीक है। अब इससे मिलो, इसका नाम है एगेरिकस। क्या नाम है इसका? एगेरिकस। इसको हाय बोलो, हाय एगेरिकस, ठीक है। तो अब ये बताएगा ये कहाँ से आया है। ये बोलता है मैं बेसिडोमाइसिटीज का मेंबर हूँ, मेरा नाम है एगेरिकस और मैं सिर्फ एनसीईआरटी का डायग्राम हूँ, मुझसे डरने की जरूरत नहीं है। हम कहते हैं ठीक है भाई, हम आगे चलते हैं, हम नहीं डर रहे तेरे से, ठीक है। बाय तो बोल दो, बाय बाय एगेरिकस, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। अब यहाँ पे लिखा हुआ है member of Phycomycetes are found in aquatic habitat and on decaying wood and moist and damp places as a obligate parasite। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट लाइन, क्योंकि फाइकोमाइसिटीज अगर एक्सप्लेन करना हो एक लाइन में तो ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कहीं भी आपको टिक द करेक्ट में मिल जाएगी ये लाइन, ठीक है, इसको याद करके जाना। अब देखो आगे चलते हैं। ऐसी कौन सी फंगस है जो कि एक्सटेंसिवली यूज होती है बायोकेमिकल एंड जेनेटिक वर्क में, तो आंसर जाएगा न्यूरोस्पोरा, ठीक है। ये बात ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और साथ ही साथ ये मेंबर किसका है, ये मेंबर है एस्कोमाइसिटीज का, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। अब देखो यहाँ पे पूछा गया है most of the member are decomposer and help in mineral cycle, ठीक है। तो मोस्ट ऑफ द मेंबर कैसे होते हैं, डिकम्पोजर होते हैं और हेल्प इन मिनरल साइकिल, वो किसके होते हैं, आंसर जाएगा ड्यूटेरोमाइसिटीज, ठीक है। डी से डिकम्पोजर, डी से ड्यूटेरोमाइसिटीज, आंसर, ठीक। आगे चलो, ये मैंने लेक्चर में बताया था तुम्हें कि bladderwort and Venus fly trap are example of insectivorous and Cuscuta is a parasite. तो एनसीईआरटी से नीट में क्वेश्चन आया हुआ है कि कस्कटा क्या है, पैरासिटिक है, ठीक है। अब ये डायग्राम मैंने बताया था वायरस का कि ये हेड है और हेड के नीचे क्या होती है तुम्हारी कॉलर, ठीक है, फिर शीथ आएगा, फिर टेल फाइबर आएगा, ठीक है। तो ये मैंने डायग्राम जो है लेक्चर में भी बता रखा है। अब देखो कंटाजियम वाइवम फ्लूइडम, ये किसने दिया था? एम डब्ल्यू ने, ठीक है। अब ये देखो कुछ सिम्टम्स दे रखे हैं यहाँ पे, जैसे mosaic formation, leaf rolling and curling, ठीक है, yellowing and vein clearing and dwarfing. तो ये सारे सिम्टम्स करता कौन है? ऑब्वियसली वायरस करता है, क्योंकि बैक्टीरिया तो हमने ऊपर देखा, टिटेनी, टाइफाइड, ठीक है, क्लोरेला, वो सब डिजीज बैक्टीरिया करता था, ठीक है। तो ये सारे सिम्टम आपको याद रखने हैं, कोई सा भी सिम्टम आ जाएगा, पूछेगा कौन करता है, तो आंसर जाएगा वायरस, ठीक। अभी जो डायग्राम दे रखा है ये टोबैको मोजेक वायरस का डायग्राम है, जिसमें ए जो है डिनोट करता है आरएनए और बी जो है डिनोट करता है कैप्सिड, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अच्छा, ये किसने कहा था कि वायरस जो होते हैं स्मॉल होते हैं बैक्टीरिया से? तो ये बोला था डीजे इवानोस्की ने। क्या बोला था इसने कि वायरस जो होते हैं छोटे होते हैं बैक्टीरिया से, ठीक। फिर मैंने बताया था लाइकेन, लाइकेन में जो एल्गन कंपोनेंट होता है उसको हम बोलते हैं फाइकोबायंट, और जो फंगल कंपोनेंट होता है उसको हम बोलते हैं माइकोबायंट, ठीक है। तो ये बात तुम्हें याद रखनी है। अब देखो मैंने बताया था वायरोइड के बारे में, क्या क्या बताया था कि इसको डिस्कवर किया था टीओ डेनियर ने, ठीक है। स्मॉलर देन वायरस, वायरस से भी छोटा कौन है? वायरोइड, ठीक है। बैक्टीरिया, वायरस और वायरोइड, सबसे बड़ा कौन? बैक्टीरिया, फिर वायरस, और सबसे छोटा कौन? वायरोइड, ठीक है। इसको डिस्कवर किया था टीओ डेनियर ने, smaller than virus, low molecular weight RNA में होता है, और प्रोटीन तो बिल्कुल ही एब्सेंस होता है। किसकी तारीफ कर रहा हूँ मैं? सब वायरोइड की, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। अब आगे ये दो तीन क्वेश्चन है। The causative agent of potato spindle tuber disease, सबसे पहले तो पोटेटो स्पिंडल ट्यूबर डिजीज करता कौन है? वायरोइड करता है, जो कि अभी टीओ डीनियर ने हमें बताया था ऊपर, ठीक है। सिर्फ आरएनए पार्ट लेता है उसमें, कौन? सिर्फ और सिर्फ आरएनए, ठीक है। अब ये देखो, identify the group of organism on the basis of given information, show symbiotic association, very good pollution indicator, pioneer to barren rocks, ठीक है। अब देखो आपको यहाँ से पता लग जाएगा वेरी गुड पॉल्यूशन इंडिकेटर, तो आंसर जाएगा लाइकेन। और ये बात भी ध्यान रखना, पायोनियर, पायोनियर मतलब स्टार्टिंग स्पीसीज। देखो जैसे यहाँ पे चट्टान है बिल्कुल खाली, ठीक है। अब सबसे पहले क्या आएगा? पायोनियर, ठीक है। फिर धीरे धीरे बन के क्या हो जाएगा ये क्लाइमैक्स। ये आपको इकोलॉजी में क्लास ट्वेल्थ में आप पढ़ोगे, मैंने पढ़ा रखा है, जाके लेक्चर देख लेना। अच्छा, ये तो तुम्हें पता ही होगा कि लाइकेन क्या होता है। Lichen is a symbiotic association of algae plus fungi, ठीक है, जिसमें एल्गी क्या करती है? एल्गी करती है प्रिपेयर फूड, और फंजाई क्या करती है? उसको शेल्टर प्रोवाइड करती है रहने के लिए, और दोनों साथ में रहते हैं, एक खाना देता है और एक रहने की जगह, ठीक है। इसको हम क्या बोलते हैं? लाइकेन। तो ये भी तुम्हें पता है। तो ये हो गई तुम्हारी NCR biological classification की। जाओ और जाके क्वेश्चन लगाओ, और क्वेश्चन जो है सारे लगा देना, एनसीईआरटी जो है अच्छे से पढ़ लेना, डायग्राम जो है अच्छे से देख लेना, और टेबल जो है एनसीईआरटी की इसमें वो भी अच्छे से देख लेना, आपके सारे क्वेश्चन कवर हो जाएंगे। Thank you so much, thanks for watching, keep support, thank you.